Hello everyone, my name is Prince and welcome to the channel Government Gyan. तो मैं जान रहा हूं कि इस नोटिस को कहीं ना कहीं आप अभी तक देख चुके होंगे और आपको जानकारी हो चुकी होगी, लेकिन फिर भी मैं आपको इस नोटिस के माध्यम से कुछ ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो कि आप लोगों ने नहीं सुना होगा। बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो आपको इस बारे में बता रहे होंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि क्या कुछ है इस नोटिस में, जो लोग नहीं देखे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये तो ये नोटिस RRB NTPC और group D के वैकेंसी के रिगार्डिंग है। तो यहाँ दिखाया गया है कि एक कमेटी गठित की गई थी जिसमें विवाद उत्पन्न हुआ था कि 20 गुना रिजल्ट मीन्स कि 7 लाख के आसपास रिजल्ट होने वाला था और उसमें रिज़ल्ट पूरा नहीं दिया गया था, एक ही बच्चे का कई जगह रिज़ल्ट दे के। तो इसके बारे में जितने भी क्वेरी आई थी लोगों को, वो अपना कंप्लेन इसमें दिए थे और उसके बाद एक कमेटी गठित की गई थी जिसका निर्णय आज आ चुका है। कमेटी ने क्या डिसाइड किया है, चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे कि कमेटी का निर्णय है कि 20 टाइम्स यूनिक कैंडिडेट दिए जाएंगे, शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे स्टेज 2 के लिए। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि unique candidate, unique candidate means कि रिपीटेड कैंडिडेट नहीं होंगे। अगर अलग-अलग लेवल में रिजल्ट दिया जाता है तो अलग-अलग लेवल में एक ही कैंडिडेट को सभी लेवल में नहीं क्वालिफाई दिखाया जाएगा। तो उसके बाद हम लोग आगे बात कर लेते हैं कि the candidate already announced qualify will continue to remain qualified. तो जो लोग क्वालिफाई कर चुके हैं, मतलब जो लोग अब पिछले रिज़ल्ट में अपना नाम देख लिए हैं, जिनका रोल नंबर है, उनको डिसक्वालीफाई नहीं किया जाएगा। वो पूरी तरह से निश्चिंत रहेंगे और अपनी तैयारी में लगे हुए रहेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। नए कैंडिडेट ऐड कर दिए जाएंगे जिनका भी मार्क्स थोड़ा बहुत से चूक रहा होगा या फिर जो भी नए कट ऑफ को पार कर रहे होंगे उनको क्वालिफाई घोषित कर दिया जाएगा। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये नोटिफिकेशन संख्या है rrb group d का। में यहाँ बताया जा रहा है कि सिंगल स्टेज एग्ज़ाम होगा, जिसमें यहाँ दिखाया जा रहा है कि there will be no second stage CBT। तो यहाँ बहुत बड़ी खुशखबरी है लोगों के लिए, छात्रों के लिए, जो कि group D से काफ़ी उम्मीद लगा के बैठे हुए थे और पूरी तरह से तैयारी कर रहे हैं group D की। तो उनके लिए काफ़ी खुशखबरी है कि एक ही एग्ज़ाम group D में लिया जाएगा, दूसरा कोई सीबीटी टेस्ट नहीं लिया जाएगा उनका। तो अब आगे बात कर लेते हैं। मैं शॉर्ट ब्रीफ देने की कोशिश कर रहा हूँ, पूरे नोटिफिकेशन को पढ़ नहीं रहा हूँ, तो मेन मेन जो शॉर्ट ब्रीफ है उसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब बात कर लेते हैं कि रिवाइज्ड रिजल्ट के बारे में बताया गया है यहाँ पे कि रिवाइज्ड रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। तो लगभग ये आपका अप्रैल के माह में इनके द्वारा बताया जा रहा है कि अप्रैल में आपका रिवाइज रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, अप्रैल 2022। तो ये काफ़ी अच्छी खबर निकल के आ रही है कि अप्रैल 2022 में CBT 2 के लिए जो कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं उनका रिज़ल्ट रिवाइज करके फिर से जारी कर दिया जाएगा।
अब चलते हैं अगले पॉइंट पे कि अगला पॉइंट क्या कह रहा है। तो यहाँ पे अगले पॉइंट में आप देख पा रहे होंगे कि स्टेज टू का सीबीटी मई में कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि सीबीटी हम लोग का मई में कंडक्ट करा लिया जाएगा और आशा करते हैं कि इसी तरह से जल्द से जल्द सारी प्रक्रिया को ख़त्म करके और जितने भी डिजर्विंग कैंडिडेट है उनको RRB नौकरी प्रोवाइड करे। तो अब चलते हैं सबसे इम्पोर्टेंट और मेरे ख्याल से ऊटपटांग डिसीजन की ओर, जो कि यहाँ निकल के आ रहा है कि आपका group d का सीबीटी फर्स्ट जो कि एक ही होने वाला है अब। तो ये यहाँ पे RRB बता रहा है कि जुलाई में कंडक्ट करा सकते हैं हम लोग। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जिस समय सीबीटी वन और टू की बात की जा रही थी RAILWAY group d में, उस समय RRB ने बताया था कि 23 फरवरी के आसपास आपका सीबीटी वन कंडक्ट कराया जाएगा। तो 23 फरवरी से डायरेक्ट जुलाई, तो यहाँ इस बात को समझना होगा कि 23 फरवरी से डायरेक्ट जुलाई में क्यों ले जाया गया इस एग्ज़ाम को, क्योंकि ये सवाल इसीलिए बनता है कि यहाँ पे साफ दिख रहा है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना ही दो एग्ज़ाम कराने हैं, ना सिलेबस बदला है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी जुलाई में क्यों ले जाया जा रहा है। तो इसका मतलब तो यही है कि सी बी टी टू जो लाया जा रहा था group d के एग्ज़ाम में, वो डिले करने के लिए लाया जा रहा था, क्योंकि डिले तो यहाँ खुद सामने से दिख रहा है कि डिले करने के लिए ही सारा कुछ किया जा रहा है। अगर जुलाई में लेते हैं तो मतलब वही हो गया ना कि अगर फरवरी में लेते तो सी बी टी टू लगभग जुलाई अगस्त तक तो करवा ही लेते, तो उस हिसाब से यहाँ उसमें भी ऑनवर्ड्स लिखा गया है, मतलब कि जुलाई फिक्स नहीं है। तो ये साफ साफ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है स्टूडेंट्स लोग को। मेरे ख्याल से अगर मनसा साफ होता इनका तो फरवरी से मार्च आ गया है, अप्रैल तक इनको एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेना चाहिए था। तो मैं विशेष नहीं बोलना चाहता हूँ इस मैटर पे, लेकिन मैं उन सभी शिक्षकों से गुजारिश करूँगा कि जो कि सामने से आके स्टूडेंट्स को मोटिवेट करते हैं, गाइड करते हैं, तो आप लोग इस मुहिम में थोड़ा सा आगे बढ़िए और इस बात को उठाइए। बहुत सारे टीचरों ने उठाया है, जिनका मैंने भी देखा है कि उन्होंने बताया कि किस किस तरह से बेवकूफ़ बना रही है RRB. तो आप लोगों से उम्मीद यही है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए, अपने जहाँ भी आप पढ़ते हैं वहाँ पे जाके बताइए कि सर ऐसा ऐसा हो रहा है, तो इसको लेके कुछ आप कीजिए। अगर आप ट्विटर के माध्यम से ही कोई कैंपेन चलाते हैं तो उसमें देखिए कि किस तरह से रिजल्ट सामने आता है। कम से कम एक बार बात आगे तो जाए कि हाँ स्टूडेंट्स को इस बात की खबर है कि उन्हें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। तो I hope कि ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह के तमाम Competitive Examination से संबंधित सूचना आप सभी के पास पहुंचे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे Government Gyan चैनल को, ताकि लेटेस्ट अपडेट आप सभी के पास पहुंच सके। जय हिंद।